यूहन्ना तेरह अध्याय बत्तीस पद। और परमेश्वर भी अपने में उसकी महिमा करेगा, वरन तुरंत करेगा।
이 시간은 믿음의 선한 싸움에서
मैं आपको एक विश्वासी के बारे में बताऊँगा जिसने अपने विश्वास की लड़ाई को जीता और वो यरूशलेम में गई।
이분에게서 악은 모양
मैं उसके अंदर किसी भी प्रकार की बुराई को नहीं ढूंढ पाया और इसके अलावा वो पिता परमेश्वर के हर एक कार्यों में विश्वास योग्य थी।
꽃길을 걸으며 아버지 하나님을 찬양하며
वो फूलों की सड़क पर पिता परमेश्वर की स्तुति करते हुए चलना चाहती थी। पिता परमेश्वर ने उसकी उस इच्छा को याद रखा और उसे योग्य बनाया कि वो वहाँ पर चलने पाए।
그러면 이제부터
मैं आपको पवित्र आत्मा के क्षेत्र में सबसे बड़े घर के बारे में बताऊँगा। वहाँ पर एक चौकोर आकार की सोने की प्लेट है जिसपे केवल तीन शब्द हैं, पिता, प्रभु और पवित्र आत्मा। पिता, प्रभु और पवित्र आत्मा, इस घर का जो मालिक है वो शब्दों के द्वारा पिता परमेश्वर के प्रेम को नहीं बयां कर सकता। ये उसके हृदय को दर्शाती है। केवल वो जो इस सक्रिय मार्ग पर चलते हैं वो ही इसे प्राप्त कर सकते हैं। पिता परमेश्वर वो विश्वास योग्य है हमारे प्रेम को प्राप्त करने के लिए, और ये कितना ज़्यादा अच्छा होगा कि आप पिता परमेश्वर से प्रेम करते हुए, अनंत जीवन की लालसा करते हुए आप यरूशलेम में जाने पाएँ।
사랑하는 성도 여러분, 시청자 여러분, 이 시간도 지난 시간에 이어
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और सभी GCNtv के श्रोताओं,
드리겠습니다. 얼마 전 있었던 올림픽
मैं आपको लगातार नए यरूशलेम में पवित्र आत्मा के क्षेत्र के बारे में बताऊंगा।
메달 리스트가
ओलंपिक खेलों के दौरान जो कि बीजिंग में हुआ था, वहाँ पर कोरिया के एक खिलाड़ी ने भी गोल्ड मेडल को जीता, यानी कि एक स्वर्ण पदक को जीता।
별명을
और ऐसा कहा जाता है कि उसने इतनी ज़्यादा मेहनत की कि लगभग हर दिन वो पूरी तरीके से थक जाता था।
이 선수는 연습이 너무
और जब उसने उस गोल्ड मेडल को जीता तो फिर उस एथलीट ने इस प्रकार से अंगीकार किया कि उसने इतनी ज़्यादा कठोर मेहनत की कि वो लगभग हर दिन अपने आंसुओं को बहाता था, लेकिन आंसुओं के वो पल अब उसके लिए खुशी के पल बन गए।
나에겐 고된 훈련에 임하여 임했습니다.
और उसने कहा कि मैंने अपने हृदय की खुशी के साथ उस कठोर मेहनत को किया और उसी खुशी के साथ फिर मैंने इन ओलंपिक खेलों में भी हिस्सा लिया।
지옥 훈련도.
행복한 마음으로
इस एथलीट ने इसने केवल गोल्ड मेडल की ओर देखा और उसे विश्वास था कि अगर वो कठिन मेहनत करेगा तो फिर वो उसे प्राप्त कर सकता है।
받으라.
इसीलिए उसने इतनी ज़्यादा कठोर मेहनत की और वो लगातार चलता रहा।
하물며 영광이 주어지는 새 예루살렘
अगर आपसे कोई इस तरीके की कठोर ट्रेनिंग के लिए कहे तो शायद आप इसे बीच में ही छोड़ देंगे।
해야 할까요?
हमारे मसीही जीवन का लक्ष्य जो कि नया यरूशलेम है, हम अपने आप को जांचें कि हम किस तरीके का जीवन जी रहे हैं।
연단이 바라봄으로
नया यरूशलेम वो स्थान है जहाँ सबसे बढ़कर महिमा है।
이 시간은 믿음으로
कोई मायने नहीं रखता कि हम किस प्रकार के प्रशिक्षणों से गुजरते हैं, वो स्वर्ग की महिमा की तुलना में कुछ भी नहीं है जो कि हमें स्वर्ग के राज्य में दी जाएगी।
예루살렘에 이 말씀을 통해 나도 할 수 있다는 믿음을
इस संदेश में मैं आपको एक ऐसे विश्वासी के बारे में बताऊंगा जिसने अपने विश्वास की लड़ाई में विजय प्राप्त की और वो फिर नए यरूशलेम में जाने पाई।
금메달
इस संदेश के द्वारा मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप में से बहुत से लोगों के पास ऐसा विश्वास हो और आप भी अपने विश्वास की लड़ाई में जीत को प्राप्त करने पाएँ और आप भी स्वर्ग के राज्य में बहुत से प्रतिफलों को प्राप्त करने पाएँ।
사랑하는 그 안에 집을 감독하는 이루는
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, हमारे प्रभु यीशु मसीह वो एक जनरल सुपरवाइज़र की तरह कार्य करते हैं जो स्वर्ग के घरों का डिज़ाइन बनाने में और उनकी देखरेख के प्रभारी है।
지켜보십니다. 성도들의
पिता परमेश्वर ने प्रभु को इस अधिकार को दिया है और हमारे प्रभु भी वो एक खुश हृदय के साथ इन सभी कार्यों को कर रहे हैं।
그렇다 하여 천사장들이 그
इसलिए हमारे प्रभु न्याय के अनुसार विश्वासियों के उन घरों को तैयार कर रहे हैं।
하게 해줍니다.
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारे प्रभु वो स्वयं ही उन घरों को बना रहे हैं।
땅의 구역
हमारे प्रभु सिर्फ उस घर का डिज़ाइन बनाते हैं और जो फिर प्रधान स्वर्गदूत हैं और जो स्वर्गदूत हैं वो सब मिलकर उन घरों का निर्माण करते हैं और बहुमूल्य पत्थरों के द्वारा उन घरों को सजाते हैं।
구역으로 받을 것이며
सबसे पहले वो भूमि जो हर एक विश्वासी को दी जाएगी उसका निर्णय किया जाता है।
주님께서는 이
निश्चित तौर से ये उनके लिए है जो स्वर्ग के पहले राज्य में या फिर उससे बढ़कर ऊपर जाएंगे। मत्ती पाँच अध्याय उसके पाँच पद में कहा गया है, धन्य है वे जो नम्र हैं क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे।
못하고 그래서
और हर एक व्यक्ति की नम्रता के अनुसार हमारे प्रभु वो उनको उस भूमि को देंगे।
못하고
ऐसे कुछ लोग हैं जब वो इस धरती पर होते हैं तो उनके पास थोड़ी सी भी ज़मीन नहीं होती या उनके पास अपना खुद का घर नहीं होता, और यहाँ तक कि बहुत से कोरियाई लोगों के पास भी उनका अपना स्वयं का घर नहीं होता।
마련하지 돌아가시는 분들도
इस पृथ्वी पर यहाँ तक कि उनकी मृत्यु हो जाती है, वो किराए के घरों में रहते हैं और इस तरीके से वो मर भी जाते हैं।
소망했겠습니까? 땅에서 내 땅이 뭐
उनके हृदय में बहुत सी इच्छाएं होती हैं कि उनका भी अपना एक घर इस पृथ्वी पर होने पाए। अब आपको क्या करना चाहिए? अगर आप अपनी शिक्षा को पूरा करना चाहते हैं तो फिर क्या करना है? तब आपको दीन बनना है और नम्र बनना है।
온유한 자는 이 땅의 땅은 소용없습니다. 하나님이 지금 기록하신
जिस तरीके से बताया गया है, धन्य है वे जो नम्र हैं, क्योंकि वो इस पृथ्वी की अधिकारी होंगे।
영원한 구역의 땅을 말하는 땅이라고 하니까 이런 흙을 그런 땅을 말하는 건 아니고
इस पृथ्वी की भूमि ये कुछ भी नहीं है, ये बिल्कुल अर्थरहित है।
영원한 주인으로 주어진
और जिस भूमि के बारे में पिता परमेश्वर बात कर रहे हैं, वो इस पृथ्वी की भूमि नहीं है।
온유한 자예요. 땅을 온유하면 온유할수록
मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, जितना ज़्यादा आप नम्र बनेंगे, उतना ही ज़्यादा बड़ी भूमि आप स्वर्ग के राज्य में प्राप्त करेंगे।
주어지는 것이라 이 말이에요. 풀이 하실 분들 천국 가서
अगर आपके पास इस पृथ्वी पर कोई भी घर नहीं है या आपके पास कोई भी ज़मीन नहीं है तो फिर आप निराश ना हो।
그러면 천사장들이 주님의 그만큼의
अगर आप नम्र बनेंगे तो फिर स्वर्ग के राज्य में उतनी ही बड़ी भूमि आपको दी जाएगी और फिर प्रभु के आदेश के अनुसार वो उसकी चार दीवारी बनाएँगे।
천국에서 구역을 정할 때는 이 땅에서처럼 구분하는 것이 아닙니다. 빛으로 둘러서 경계를 정하죠.
जब वो स्वर्ग में उन क्षेत्रों को विभाजित करेंगे तो फिर इस धरती की तरह वो वहाँ पर कोई लाइन नहीं खींचेंगे, बल्कि उन क्षेत्रों को बांटने के लिए ज्योति उस स्थान को घेर लेगी।
물론 새 예루살렘은 벽옥으로 성벽을 쌓아서 삼천 하셨습니다. 이것은 특별한 영역의 의미를 담기 위한 것입니다.
प्रभु ने तीसरे स्वर्ग के राज्य और नए यरूशलेम के बीच ये शब्द की दीवार बनाकर उन दोनों को विभाजित किया है।
우리 하나님의 영역 안에 하나님의 사람들
और इसमें एक बहुत बड़ा विशेष अंतर है जो पिता परमेश्वर के क्षेत्र में जाएँगे और जो व्यक्ति जो विशेष है, उनके घरों की दीवारें सोने और बहुत से बहुमूल्य पत्थरों से बनी होगी, जो कि दूसरों से उन्हें अलग दिखाएगी और बाकियों के घर वो ज्योतियों के साथ विभाजित होंगे।
특별한 그곳을 담들을 또한 주님과 성령, 이성 등 특별한 대부분 천국에서 성도 간의 땅
कुछ मामलों को छोड़कर जिस तरीके से प्रभु और पवित्र आत्मा का महल, वो चार दीवारियाँ जो दूसरे घरों को अलग करती हैं, वो तो ज्योति के द्वारा विभाजित की जाएगी।
영역이 정해지면 천사들이 그 안에 창문을 일을 합니다.
एक बार जब चार दीवारी तैयार हो जाएगी तो फिर स्वर्गदूत वो प्रभु के अनुसार वो वहाँ पर डिज़ाइन बनाएँगे और उन इमारतों का निर्माण करेंगे और वही वहाँ पर सब कुछ कार्य करेंगे और घरों के अंदर क्या डिज़ाइन बनाना है वो सब कुछ उन्हें प्रभु बताएँगे।
또 그 집의 설계 성도의 상급대로 집 안팎을 단장하지요. 어떤 보석을 준비하며 벽화나 어떤 내용
और यहाँ तक कि डिज़ाइन बनाने में किस प्रकार के रंगों का इस्तेमाल करना है और किस तरीके के बहुमूल्य मणि रतन और बहुमूल्य पत्थरों का इस्तेमाल करना है, किस तरीके का डिज़ाइन दीवारों पर बनाया जाएगा और उन पर क्या लिखा जाएगा, ये सब प्रधान स्वर्गदूत और स्वर्गदूत बनाएँगे और कुछ घरों को स्वयं पिता परमेश्वर और प्रभु वो उनके घरों की दीवारों पर कुछ ना कुछ लिखेंगे।
천사장들과 천사들은 설계 도대로 하나하나 정성스럽게 어떤 집에는 아버지 하나님 하나님이나 주님 아버지 하나님께서는 말씀으로 천지 만물을 창조하신 분이세요. 주님께서도 창조 역사를 함께 고린도 전서 8장 6절에 그러나 우리에게는 한 하나님 곧 아버지가 계시니 만물이 그에게서 났고 우리도 그를 위하여 또한 예수 그리스도께서 계십니다.
पिता परमेश्वर ने वचनों के द्वारा ही स्वर्ग और पृथ्वी और सब कुछ इसमें बनाया और हमारे प्रभु भी पिता परमेश्वर के साथ उस समय में थे जब वो इस सृष्टि की रचना कर रहे थे। पहला कुरिन्थियों आठ अध्याय उसका छह पद हमें बताता है, तो भी हमारे निकट तो एक ही परमेश्वर है, अर्थात पिता, जिसकी ओर से सब वस्तुएँ हैं और हम उसी की ओर से हैं, और एक ही प्रभु है, अर्थात यीशु मसीह, जिसके द्वारा सब वस्तुएं हुई और हम भी उसी के द्वारा है।
만물이 그로 말미암고 우리도 따라서 아버지 하나님께서 말씀으로 창조하신 그러나 그렇게 하지 않으시고 주님께서 천사들을 통해 일일이
इसीलिए पिता परमेश्वर वो अपने वचनों के द्वारा वो स्वर्ग के घरों का भी निर्माण कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया।
특별한 경우에 참여하시기도 하고요. 이렇게 하실까요? 새 아버지의
हमारे प्रभु स्वयं हर एक घर के डिज़ाइन को बना रहे हैं और उनका निर्माण स्वर्गदूतों के द्वारा किया जा रहा है और कुछ विशेष मामलों में स्वयं प्रभु भी उन निर्माण के कार्यों को करेंगे।
성령의 느낄 수 있도록 또한 이렇게 하나씩 섬세하게 지으신 그러한 주님을 아버지 하나님은
प्रभु ऐसा क्यों करेंगे? वो हमें पिता परमेश्वर के प्रेम को महसूस कराना चाहते हैं कि हम पिता परमेश्वर के उन कोमल हाथों का एहसास करने पाए।
사랑하는 영혼들에게 가장 자체가 기쁨이 되는 것입니다.
और इसके अलावा प्रभु जो इतनी ज़्यादा नम्रता के साथ घरों का निर्माण कर रहे हैं और पिता परमेश्वर भी प्रभु को देख रहे हैं और इन सभी चीज़ों के द्वारा पिता परमेश्वर को आनंद मिलता है।
이미 새 예루살렘 오기로 확정된 믿음 선진들도 성도 그러한 성도들 중에서 새 예루살렘에
और तथ्य यह है कि पिता परमेश्वर न्याय के अनुसार वो अपनी संतानों को सबसे बेहतर वस्तुओं को देना चाहते हैं और इससे पिता परमेश्वर को आनंद मिलता है।
나올 때마다 아버지 하나님과 올림픽에서 올랐다는 소식이 들려올 때마다 국민들이 얼마나
हमारे कुछ विश्वास के पूर्वजों का पहले से ही नए यरूशलेम में जाना तय हो चुका है, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे विश्वासी हैं जो अभी भी उस योग्यता को प्राप्त करने की प्रक्रिया में है।
결승전 경기는 긴장하면서 꼭 보았죠. 이 마지막 때 바라보시는
और जब कोई एक व्यक्ति वो नए यरूशलेम में जाने के योग्य बन जाता है तो फिर हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु वो इतने ज़्यादा खुश और आनंदित होते हैं।
마음이 원수마귀와 싸움에서
जब हम इस बात को सुनते हैं कि ओलंपिक में एथलीट ने गोल्ड मेडल को जीता है और वो हमारे देश का खिलाड़ी है, तो फिर लोग कितने ज़्यादा खुश होते हैं और इस तरीके से लोग अंत तक उन मुकाबलों को देखते हैं।
버리며 2단계, 3단계
मैं आशा करता हूँ कि आप महसूस करने पाएंगे कि इन अंत के दिनों में पिता परमेश्वर और प्रभु वो भी हमें इसी तरीके से देख रहे हैं।
그대로
और तब पिता परमेश्वर कितने ज़्यादा खुश होंगे जब आप दुष्ट शत्रु शैतान को हराते हैं, आप अपने पापों को दूर करते हैं और आप भलाई के द्वारा सब चीज़ों को जीतते हैं और आप आत्मा और संपूर्ण आत्मा में आते हैं।
살아난
तब पिता परमेश्वर कितने ज़्यादा खुश होंगे जब आपका विश्वास दूसरे विश्वास के स्तर से तीसरे विश्वास के स्तर में, तीसरे विश्वास के स्तर से चौथे विश्वास के स्तर में और चौथे विश्वास के स्तर से संपूर्ण आत्मा अर्थात पांचवें विश्वास के स्तर में आते हैं।
300이 넓히시고 그 안에
जब संपूर्ण आत्मा के लोग पिता परमेश्वर के धर्म और राज्य के लिए कार्य करते हैं तो फिर वो जो भी कार्य करते हैं वो सब कुछ उनके लिए प्रतिफल बनते हैं।
전혀 공로로 큰 기쁨과 즐거움으로
जब आप आत्मा के जन होते हैं तो वो चीज़ें स्वर्ग में आपका प्रतिफल बन सकते हैं, लेकिन जब आप एक बार संपूर्ण आत्मा के जन बन सकते हैं तो फिर चाहे आप जो कुछ भी करेंगे, जो कुछ भी आप बोलेंगे, वो सब कुछ आपका प्रतिफल बनेगा। क्यों?
마치
क्योंकि जो कुछ आप बोलेंगे वो आपका विश्वास का अंगीकार होंगे, वो आपके प्रेम के शब्द होंगे और ऐसे शब्द होंगे जो दूसरों को उत्साहित करेंगे।
세례가 올라온
इसलिए हमारे प्रभु भी उनके घरों के क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं और उनके घरों में हर एक प्रकार की सुविधाएं होंगी। हमारे प्रभु वो खुशी और आनंद के साथ इन सभी कामों को कर रहे हैं।
한 분 대해 말씀 사실 그는 성령 다소
क्योंकि हमारे प्रभु वो इस बात को जानते हैं, इसीलिए उन्होंने पहले से ही योजना बनाई है। इसीलिए आप अपने घरों की चिंता ना करें। जब आप विश्वास योग्य होते हैं तो फिर वो आपके घरों के लिए ऐसी चीज़ें बनेगी जिनके द्वारा आपके घरों का निर्माण किया जाएगा।
새 예루살렘에 합류하기 위한 마지막에 이제부터 이분의 신앙에
इसीलिए जो कुछ भी आप इस पृथ्वी पर पिता परमेश्वर के राज्य के लिए करेंगे, वो सभी की सभी चीज़ें आपके घरों को बनाने के लिए इस्तेमाल होंगी।
비교하여 과연 이분은 세상을 전혀 사랑하지 않았고
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, अब मैं आपको इस कलीसिया के एक विश्वासी के बारे में बताऊंगा जो पहले से ही नई यरूशलेम में जा चुकी है,
하지 않았습니다. 여러분들 얼마나 사랑하지 않았습니다.
लेकिन वास्तव में उसका घर पवित्र आत्मा के क्षेत्र के बाहरी परिसर में उसका घर होगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि वो मुश्किल से नई यरूशलेम में पहुंचने पाई।
오직 하나님의 나라
वो पिता परमेश्वर के सभी घरानों में विश्वास योग्य थी।
그리고 새 예루살렘에서
और जब मैं आपको उसके विश्वास के अंगीकार के बारे में बताता हूँ तो मैं आशा करता हूँ कि आप भी अपने विश्वास को जांचने पाए।
이미 선의
वो इस संसार से प्रेम नहीं करती थी और वो इस संसार के किसी भी सुख को नहीं लेना चाहती थी।
주님 하나님
आप में से कितने लोग वो उसे पसंद करते हैं? वो इस संसार की चीज़ों को भी पसंद नहीं करती थी।
생명 하나님을 위해서라면 주님을 위해서
उसने इस संसार का आनंद नहीं लिया और उसने किसी भी चीज़ का आनंद लेने की कोशिश नहीं की।
생명을 온유함 역시 새 예루살렘에
उसने केवल पिता परमेश्वर के राज्य के लिए कार्य किया और उसने अपने हृदय को बिना बदले हुए वो लगातार नई यरूशलेम के लिए दौड़ती रही और भलाई के मामले में वो भलाई के उच्चतम स्तर पर पहुंच चुकी थी।
통제하는 것을 여러분들 우리 여성도님은
उसके पास ऐसा भलाई का हृदय था कि वो पिता परमेश्वर के लिए और उनके धर्म और राज्य के लिए अपने जीवन का भी बलिदान कर सकती है और अपने चरवाहे के लिए भी। उसके पास ऐसा हृदय था कि वो अपने जीवन को भी बचाना नहीं चाहती थी।
성도님들이 아니라
वो सब कुछ वो केवल और केवल पिता परमेश्वर और प्रभु के लिए देना चाहती थी और उसके अंदर नम्रता भी थी कि वो यरूशलेम में प्रवेश कर सके।
추구하는 것도 남의 흠을 지적하는 것도 보지 못했습니다. 한 번,
मैंने उसे बहुत लंबे समय से देखा था और मैंने कभी भी उसे किसी दूसरे व्यक्ति का न्याय और निंदा करते हुए नहीं देखा था।
뭐 남편 한 번도 혈기 내는 걸 본 적이 없고요.
बहुत सी महिला मिशन की सदस्य वो उसको अच्छी तरीके से जानती हैं।
못마땅해
विशेष तौर से वो कार्यकर्ता और लीडर्स वो उसे अच्छे से जानते हैं।
섬기는 윗사람은 물론이고 어느 누구하고도
और आप में से बहुत से लोग जानते हैं कि वो किस तरीके की महिला थी।
내는 것도 보지 못했습니다.
मैंने उसे कभी भी ईर्ष्या करते हुए, निंदा करते हुए या फिर दूसरों पर दोष लगाते हुए या फिर दूसरों की कमियों को बताते हुए मैंने उसको कभी भी नहीं देखा।
마음 말
उसने कभी अपने हृदय में जलन नहीं रखी, कभी दूसरों पर दोष नहीं लगाया।
온하고
यहाँ तक कि उसने अपने परिवार के सदस्यों पर भी कभी कोई दोष नहीं लगाया और ना ही वो निराश हुई। मैंने कभी भी उसको इन सभी कामों को करते हुए नहीं देखा।
वो सबके साथ शांति बनाकर रखती थी, यहाँ तक कि अपने लीडर्स के साथ, और कभी भी उसके हृदय में कोई दुर्भावना नहीं थी।
종 예배에 기도를 쉬지 않았습니다. 본인이 있을 자리에 기도시는 거 보셨습니까?
और मैंने किसी से नहीं सुना कि कोई उसकी शिकायत कर रहा हो या फिर अगर वो किसी के साथ कोई गलत व्यवहार कर रही हो।
예배 보셨습니까? 가신 때일 것이고요.
और कोई उसके साथ असुविधा में नहीं रहते थे और किसी के अंदर भी उसके प्रति कोई दुर्भावना नहीं थी।
어떤 일이든 하나님의 일을 일을 하면서
वो हमेशा भली और नम्र स्वभाव की थी और मैं उसके हृदय में कोई बुराई नहीं ढूंढ पाया और वो हमेशा पिता परमेश्वर के धर्म और राज्य के लिए विश्वास योग्यता के साथ कार्य करती थी।
불만이 있어 막달라 마리아와 가정에서 남편에게 불만스러운
वो हर एक प्रार्थनाओं में और हर एक आराधना सभाओं में आती थी।
압니다.
वो हर एक सभाओं में आती थी जहाँ कहीं भी उसे उपस्थित होना चाहिए था।
또 앞에 보셨었죠.
क्या आपने कभी उसे देखा कि उसने प्रार्थना नहीं की हो या फिर वो किसी सभा में नहीं आई हो?
뭘 하든 항상 충만하게
और उसे कभी कभार शाखा कलीसियाओं में जाना पड़ता था और कभी कभार उसे कलीसिया के लिए जाना पड़ता था।
있었습니다.
वो हमेशा पिता परमेश्वर के कार्यों को अपनी पहली प्राथमिकता देती थी और उन कार्यों को करते हुए उसने कभी भी कोई शिकायत नहीं की।
남편의 안 좋은 점에
उसके हृदय में किसी भी प्रकार की शिकायत नहीं थी।
선한 말, 좋은 말
वो बिल्कुल मरियम मगदलीनी की तरह थी।
나왔지요.
मैं जानता हूँ कि वो अपने पति के विरोध में बहुत सी शिकायतें कर सकती थी, लेकिन उसने ऐसा कभी नहीं किया।
새 예루살렘에 들어갈 자격이
मैंने उसे हमेशा देखा।
그런데 헌집의 충성 분야에서는 조금 부족한 부분이 바로 문제였습니다.
मैंने उसे कभी भी सभाओं के दौरान सोते हुए नहीं देखा। वो हमेशा आत्मा से भरी रहती थी, चाहे वो जो कुछ भी कार्य करती थी। मैं जानता हूँ कि वो अपने पति के विरोध में शिकायतें कर सकती थी, लेकिन उसने कभी भी कोई भी शिकायत नहीं की।
그러던 중 이분 자신의 마음에서 놓지 못하고 염려했던
उसने अपने पति के बारे में कोई भी नकारात्मक बातें किसी के लिए नहीं बोली।
딸들
उसने हमेशा भलाई, सज्जनता, प्रेम और इन सभी चीज़ों के साथ उसने हर एक शब्दों को बोला।
회개하게 되었습니다.
इसीलिए अगर हम पवित्रीकरण के पहलू को मापें तो फिर वो यरूशलेम में प्रवेश करने के योग्य थी।
교회가 그런데 이렇게 되기까지 너무 많은
लेकिन उसके अंदर पिता परमेश्वर के सभी घरानों में विश्वास योग्य होने में थोड़ी सी कमी थी।
깊어져서 치료해 주실 수
उसके परिवार के सदस्यों में विश्वास की समस्या थी और वास्तव में उसके पति की समस्या वो विशेष रूप से चिंताजनक थी।
너무나도 제가 다니서도 남편을
वो अंत में बीमार हुई और ये उसकी गलती की वजह से नहीं था, ये इसीलिए था क्योंकि वो अपने परिवार के सदस्यों के विषय में किसी एक के पापों के लिए वो बहुत ज़्यादा चिंतित थी।
제가 말씀을 수차례 않으셨고요.
अंत में वो बीमार हुई और ये उसकी गलती की वजह से नहीं था, ये इसीलिए था क्योंकि वो अपने परिवार के सदस्यों के विषय में किसी एक के पाप के विषय में बहुत ज़्यादा चिंतित थी और ये उसके पति के पाप थे।
회개하라고 말씀해 아픔을 남편의 수차례 그분에게 회개하라고
उसके पति को इस बात के बारे में बाद में पता चला, लेकिन पहले से ही बहुत सा समय बीत चुका था जब ऐसा हुआ।
온전히 충성 분야에서
दूसरे शब्दों में उसकी बीमारी और ज़्यादा गंभीर हो गई, यहाँ तक कि पिता परमेश्वर के न्याय के अनुसार वो जीवन की सीमा से परे चली गई।
이런 방법으로라도 채우고 주님의 회개를 있는 것이라
वो एक ऐसे बिंदु पर थी कि वो मुश्किल से चंगाई को प्राप्त कर सकती थी और अंत में वो स्वर्ग में गई और मैंने बहुत से संदेश दिए ताकि उसका पति पश्चाताप करने पाए।
신앙생활을 채우고 따라서 새 예루살렘 들어가서는 온전히 되었죠.
वो आत्मिक तौर से अपने पति के साथ जुड़ी हुई थी। कलीसिया के कार्यकर्ताओं ने और लीडर्स ने उसके पति को डांटा ताकि वो पश्चाताप कर सके, लेकिन उसके पति ने नहीं सुना और ना ही पश्चाताप किया। ठीक उसकी मृत्यु से पहले पिता परमेश्वर ने उसे इस योग्य बनाया कि जो कुछ उसकी कमी थी कि वो पिता परमेश्वर के सभी घरानों में विश्वास योग्य होने पाए, वो पूरा हो गया।
참고로 온영으로 들어가면 복음화가 이루어집니다. 온영으로 들어간 사람의 상태가 다르기 그러나 다는 아닙니다.
उसके मरने से पहले उसके पति ने बिल्कुल थोड़ा सा पश्चाताप किया और फिर उसके बच्चों ने भी मसीह जीवन जीना शुरू किया और पिता परमेश्वर ने भी ऐसा होने दिया ताकि वो परमेश्वर के सभी घरानों में विश्वास योग्य होने पाए और अब उसके पास योग्यता थी कि वो नए यरूशलेम में प्रवेश कर सकती है।
온영으로 들어가서도 가족이 않은 경우도 혹다 이 말입니다. 자칫 칠까봐 싶어요. 계단
हम कह सकते हैं कि उसने नए यरूशलेम के फाटकों को पार किया और उसने नए यरूशलेम में प्रवेश किया।
너무 마음이 선이 들어갈 자리가
वास्तव में अगर आप संपूर्ण आत्मा में आते हैं तो फिर आपके परिवार में सुसमाचार का प्रचार हो सकता है, क्योंकि संपूर्ण आत्मा के जन के पास वचनों पर अधिकार होता है।
온영으로 들어가 들어가도
लेकिन इसके अलावा कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो संपूर्ण आत्मा में आते हैं।
있습니다.
हो सकता है कि उनके परिवारों में सुसमाचार का प्रचार थोड़ा मुश्किल हो।
마음이 일꾼일수록
ऐसे मामलों में उनके परिवार के सदस्यों का हृदय वो पूरी तरीके से संसार से भरा है और ऐसी भूमि को जोतना ये मुश्किल होगा, क्योंकि ये बिल्कुल ऐसा है कि उनके हृदय की भूमि ऐसी है जो या तो बहुत ज़्यादा बोरी है या उनका विवेक मानो लोहे से दागा हुआ है।
기사 표정
उनके हृदय में भलाई और सत्य के लिए कुछ भी नहीं है।
가사로
ऐसे मामलों में जब आप संपूर्ण आत्मा का जन बन जाते हैं तो फिर आपके परिवार में भी सुसमाचार का प्रचार हो सकता है और ये वो है फिर जिसका आप अनुभव करेंगे।
마음을 이런 자도 있는 것이라 이 말입니다. 그런 경우를 빼고는
ऐसे मामलों में जब आप संपूर्ण आत्मा का जन बन जाते हैं तो फिर आपके परिवारों में भी सुसमाचार का प्रचार हो सकता है और ये वो है फिर जिसका आप अनुभव करेंगे।
일꾼 생각하면 그 회격거리 찾아보셔야 됩니다.
इस कलीसिया के लीडर्स उनके भी परिवारों में सुसमाचार का प्रचार हुआ है और उनके सदस्य भी अब वो विश्वासी बन गए हैं।
점검에 예루살렘에 들어가는데 지장을 받아서는 아니 되지요.
예, 그래서 온영으로 들어간 사람은 가지가 아니기 되는 것입니다.
उनके हृदय में भलाई और सत्य के लिए कुछ भी नहीं है। ऐसे मामलों में जब आप संपूर्ण आत्मा का जन बन जाते हैं तो फिर आपके परिवार में भी सुसमाचार का प्रचार हो सकता है और ये फिर वो है जिस चीज़ का आप अनुभव करेंगे।
영적인 사람을 공급하며 사회 가정 마음이 가족이 증거 중에 하나가 바로
इस कलीसिया के लीडर्स, उनके भी परिवारों में सुसमाचार का प्रचार हुआ है।
가난으로 흘러가게 될 것이고 모든 질병
यहूदा इस्करियोती वो हमारे प्रभु के बारह चेलों में से एक था।
가정의 영으로 들어가는 게 지름길이라 이 말입니다. 아, 난 핍박받고
यहाँ तक कि उसने बहुत से अद्भुत चिन्ह और चमत्कारों को देखा और यहाँ तक कि उसने लाजरस को भी जीवित होते हुए देखा जो कि चार दिनों से मरा हुआ था।
오히려 핍박. 자, 믿음의 4단계에서
यहूदा इस्करियोती ने तब भी पश्चाताप नहीं किया और उसने अपने हृदय से बुराइयों को दूर नहीं किया।
향해 진행 중 기준 삼으면 여러분이 현재 갈 수 있는 천국에 있어서
इस तरीके के भी व्यक्ति होते हैं और ऐसे मामलों से हटकर आपके परिवारों में भी सुसमाचार का प्रचार किया जा सकता है और फिर वो लोग भी एक अच्छे मसीह जीवन को जी सकते हैं।
이제 집에 대해
अगर आप इस कलीसिया में लीडर्स हैं, अगर आपके बच्चे अच्छे मसीही नहीं हैं, तो फिर आपको उन चीज़ों के बारे में सोचना है जिन चीज़ों के लिए आपको पश्चाताप करना है।
백보자 후에야 자신의 집에 안에 있는 별도의 있습니다.
आपको अपने आप को जांचना है कि आपका विश्वास किस तरीके का है और आप किस तरीके का जीवन जी रहे हैं, ताकि ये सभी की सभी कमियां ये आपको नए यरूशलेम में जाने से पीछे नहीं खींचे।
그러면 집은 어떻게 늘 하나님의 나라를 생각하여
उसने कभी ऐसा नहीं कहा कि ये तो मेरे लिए मुश्किल है, और उसने कभी भी अपने विश्वास की दौड़ में मुश्किल परिस्थितियों का सामना नहीं किया, लेकिन उसके परिवार में कुछ ना कुछ समस्याएं थी, लेकिन कभी भी उसने बाहरी तौर से उन समस्याओं को नहीं दिखाया, लेकिन विश्वास के साथ उसने उन परीक्षाओं को पार किया।
영혼 갈무리로 않았으며 영혼 또한 이분의 입술에 힘들다 이런 말을
ऐसा कुछ समय था जो उसे सहना था और इस तरीके से उसने बहुत से प्रतिफलों को प्राप्त किया।
보이는 얼굴을 해본 적도
क्यों? क्योंकि उसके अंदर नए यरूशलेम की आशा थी।
집이 많이 가지고 있었다 이 말입니다. 그렇지만 믿음으로
वो प्रतिफल जो एक सजावट के लिए उसको दिया जाएगा वो एक बहुमूल्य पत्थर है और उन पत्थरों के द्वारा उसका घर बनाया जाएगा।
이러한 과정을 인내해야만 하는 이처럼 이분이 소망으로
यहाँ तक कि सांसारिक लोगों के पास बहुमूल्य मणि रतन होते हैं, लेकिन केवल कुछ ही लोगों के पास होते हैं।
인내한 것에 바로 보석으로
उसी तरीके से उसके घर में भी मणि रत्नों के साथ सजावट की जाएगी। इस पृथ्वी का हर एक समय जो कुछ उसने सहा वो सब कुछ प्रतिफल के रूप में उसे वापस दिया जाएगा।
보석 장식품 경우가 있습니다.
और इसके अलावा जब वो इस पृथ्वी पर थी, वो कुछ चीज़ों को करना चाहते थे, लेकिन वो नहीं कर पाई।
것입니다.
उसने प्रभु की दुल्हन बनने के लिए आशा रखी।
이처럼 아름다운 상으로 쌓여
जब वो प्रभु से प्रेम करती थी और वो पिता परमेश्वर के धर्म और राज्य के लिए कार्य करती थी और वो आत्माओं के लिए विश्वास योग्य रही, उसने संसार का आनंद नहीं लिया और उसने पूरी से पूरी तरीके से सांसारिक इच्छाओं को छोड़ दिया।
싶었지만 마음에 하나님을 사랑하기 때문에 하나님의 나라를
उसने अपने हृदय को तैयार किया प्रभु की एक सुंदर दुल्हन के रूप में,
하다 보니
जो कि प्रभु का स्वागत करने के लिए तैयार थी। वो हमेशा सुंदर चीज़ों के बारे में सोचती थी और उसने सुंदर दिखने की कोशिश भी की। ऐसा कहने का मतलब ये नहीं कि वो हमेशा सुंदर कपड़े पहनती थी या फिर महंगे कपड़े पहनती थी। वो साफ सुंदर कपड़े पहनती थी और उसने कभी कोई महंगा कपड़ा नहीं पहना।
몸도
उसका चेहरा हमेशा उज्जवल रहता था और वो इस तरीके से हमेशा साफ सुंदर दिखती थी।
아름다운 것을 생각했고 외모도
विशेष तौर से जब वो यरूशलेम के बारे में सोचती थी तो फिर उसके पास कुछ ना कुछ ऐसे रंग थे जिसको वो पहनना चाहती थी। हल्के गुलाबी रंग के कपड़े, हरे रंग के कपड़े वो पहनना चाहती थी, क्योंकि पिता परमेश्वर इस बात को जानते थे, इसलिए पिता परमेश्वर ने इन सुंदर रंगों के कपड़े और वो सभी की सभी चीज़ें नई यरूशलेम में उसे प्रतिफल के रूप में वापस चुकाएंगे। और उसके घर में कुछ पेंटिंग्स हैं और उसके घर में कुछ ना कुछ सजावट भी की गई है और उन सजावटों में उसकी प्रार्थनाएं लिखी गई है और चरवाहे के लिए धन्यवाद देना उसका वो अंगीकार भी लिखा है जिसने उसकी अगुवाई इस पृथ्वी पर की।
주십니다.
उसने केवल अपने हृदय में ही अंगीकार किया, लेकिन अपने होठों से उसने धन्यवाद का अंगीकार नहीं किया कि मैं स्वर्ग में अपने प्रभु और चरवाहे के साथ हाथों में हाथ लेकर मैं उनके साथ चलना चाहती हूँ और मैं उनसे प्रेम करती हूँ। जब उसकी आत्मा पिता परमेश्वर ने बुलाई तो वो थोड़ा सा पश्चाताप कर रही थी कि उसने अपने होठों से अंगीकार नहीं किया, उसने केवल अपने हृदय में उन इच्छाओं को रखा।
고백하지 못하고 마음 받고 거니기를 원합니다.
मैंने सुना कि उसने इस तरीके से अंगीकार किया और अपने हृदय से इस अंगीकार के साथ और जिस चीज़ों के लिए वो अपने हृदय में आशा रखती थी तो फिर वो सभी की सभी चीज़ें उसके घर में पेंटिंग और सजावटों के रूप में तैयार की गई है और उसका अंगीकार एक कविता की तरह उसके घर की दीवार पर लिखा है और उसके घर में बहुत से बगीचे हैं जो सुंदर फूलों के साथ सजाए गए हैं।
사랑합니다. 이분이 소천 고백이 고백하지 않은
वो हमेशा चाहती थी कि उसके घर में एक बगीचा हो जिसमें गुलाब के फूलों के साथ बहुत से फूल हों, और जब भी वो इस पृथ्वी पर फूलों को देखती थी तो उसकी आशा स्वर्ग के लिए और भी ज़्यादा बढ़ जाती थी और वो उस दिन की आशा रखती थी कि वो फूलों की सड़क पर पिता परमेश्वर की स्तुति करते हुए चलेगी।
이런 마음에 꾸며져 있습니다.
और पिता परमेश्वर ने उसकी एक छोटी सी भी इच्छा को याद रखा और नए यरूशलेम में उसकी सभी इच्छाओं को पूरा किया।
침마당에
और इसके अलावा उसको बहुत से मणि रतन दिए जाएंगे जिसके साथ वो खुद को भी सजा सकती है,
마음이 아름다운 것을 보면 천국의 소망이 더해졌기 때문
क्योंकि वो महिला थी और एक बार उसने सोचा था कि वो किसी चीज़ को पहनना चाहती है।
날들
पिता परमेश्वर ने उसकी उस चीज़ को याद रखा और पिता परमेश्वर ने उसको वापस चुकाया जो कुछ भी वो इस पृथ्वी पर चाहती थी।
천국의
लेकिन इस पृथ्वी पर अपनी परिस्थितियों के कारण वो उन चीज़ों को नहीं खरीद पाई थी, तो भी उसका हृदय नहीं टूटा था, क्योंकि उसका हृदय नई यरूशलेम की आशा के साथ भरा था।
अगर वो पहले से ही नई यरूशलेम में जाने के योग्य होती तो फिर वो नई यरूशलेम में और ज़्यादा पवित्र आत्मा के महल के नज़दीक जा सकती थी।
갖고 싶지만 형편상 갖지 못할
लेकिन इस वजह से वो केवल नई यरूशलेम के बाहरी क्षेत्र में जाने पाई, लेकिन केवल इस बात को सोचते हुए कि उसने नई यरूशलेम में प्रवेश किया, वो बहुत ज़्यादा आनंदित हुई। और एक स्त्री के रूप में वो जो कुछ भी इस पृथ्वी पर करना चाहती थी वो नहीं कर पाई। पिता परमेश्वर ने प्रतिफलों के रूप में उसे सब कुछ वापस चुकाया और वो बहुत ज़्यादा भावनाओं से भरी है, क्योंकि कपड़ों के रंग, गहने, छोटी सी छोटी चीज़ें, जो कुछ भी उसके हृदय में थी, पिता परमेश्वर ने उसे सब कुछ दिया।
아쉬움으로 남지만
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, अब मैं आपको नई यरूशलेम में पवित्र आत्मा के क्षेत्र में सबसे बड़े घरों के बारे में बताऊंगा, क्योंकि उनका आकार बहुत बड़ा है। मैं आपको संक्षिप्त तौर से बताता हूँ।
천국에서 상으로
इसीलिए आप कल्पना कर सकते हैं कि स्वर्ग में आपके घर किस तरीके की होंगे। जब आप इस संदेश को सुन रहे हैं, इस संदेश के द्वारा मैं आपसे आशा करता हूँ कि आपके हृदय में ऐसी भावना होगी कि आपके कितने ज़्यादा प्रतिफल नए यरूशलेम में होंगे और आपका घर किस प्रकार का होगा।
가장 규모가 큰 저택을
मनुष्य जो कि इस शारीरिक संसार में रहते हैं, पिता परमेश्वर वो बहुत ज़्यादा महान है। अगर वो न्याय के अनुसार दे तो वो बहुत से प्रतिफलों को नहीं प्राप्त कर पाएंगे। इसीलिए मैं आशा करता हूँ कि आपके पास और ज़्यादा आशा हो और आप उस आशा के साथ नई यरूशलेम की ओर दौड़ने पाए। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, अब मैं आपको पवित्र आत्मा के क्षेत्र में सबसे बड़े महल के बारे में बताऊंगा और ये घर ये बिल्कुल एक महल की तरह है।
유구 공간에 사는 사람들과 달리 우리 아버지 하나님은 광대하신 분입니다.
और इस महल के अंदर जो दीवारें हैं वो इसको दो भागों में बांटती हैं और ये पूरा महल ये पूरी दो दीवारों के साथ बटा हुआ है, अंदरूनी दीवार और बाहरी दीवार।
예루살렘을 향해 힘차게 믿음의 노를
जो उसका मुख्य गेट है वो बहुत से बहुमूल्य पत्थरों के द्वारा सजाया गया है और दो स्वर्गदूत वहाँ पर खड़े हुए हैं
가장 큰 저택으로 함께 들어가도록 하겠습니다.
और वो यहाँ तक कि अपनी आंखों को भी नहीं घुमाते जब वो उसकी देखरेख करते हैं। हम उस घर की महिमा को देख सकते हैं। उस घर के अंदर बहुत बड़ा पिलर है और दीवारें वो बहुत सुंदर मणि रत्नों से और फूलों से सजी हुई है और वो दीवारें बहुत लंबी है कि जिसका अंत हम देख भी नहीं सकते।
성벽이 있습니다.
स्वर्गदूतों की अगुवाई में जब हम मुख्य गेटों को पार करेंगे तो वो गेट अपने आप से खुलेंगे और सुंदर ज्योतियाँ चमकेगी और फिर वहाँ पर सोने की सड़क है
2등분 됩니다. 따라서 이 성의
जो कि बिल्लौर के समान चमकती है और सड़क के दोनों ओर वहाँ पर बहुत ज़्यादा सुंदर पेड़ हैं।
지나야 합니다.
성벽에는 여러 개의 문이 있는데 본체 정면과 수직 선상에 위치한 문이
और उन पेड़ों पर बहुत ज़्यादा फल उत्पन्न होते हैं और जब हम उन फलों को खाएंगे तो ये हमारे मुंह में पिघल जाएंगे और जब हम उन्हें खाएंगे तो हमारा पूरा का पूरा शरीर खुशी और आनंद से भर जाएगा।
정문은 각종 보석으로 그 천사의 영들은
हम उस सोने की सड़क पर चलेंगे और वो स्वर्गदूत वो हमारी अगुवाई करेंगे।
매우 힘있어 하나 움직이지 않고
और सड़क के दोनों ओर इतने बड़े फूल हैं कि वो एक सुंदर सुगंध को देंगे और वो हमारा स्वागत करेंगे। और वहाँ पर बहुत से बगीचे हैं जहाँ पर अलग अलग प्रकार के पेड़ हैं और उन पेड़ों पर बहुत से सुनहरे पंखों वाले पक्षी बैठे होंगे।
정문 양옆에는 거대한 세워져 있으며 각종 보석과 않을 정도로 길게 이어집니다.
और इसके अलावा वो एक सुंदर मधुर आवाज़ में गाकर आपका स्वागत करते हैं और जब आप फूलों के नज़दीक जाएंगे तो वो फूल सुंदर सुगंध को आपको देंगे और वो इस तरीके से आपका स्वागत करेंगे।
아름다운 정문으로는 같은 정금길이 곱게
और वहाँ पर घास का मैदान भी है जहाँ पर विभिन्न प्रकार के जानवर वो बहुत ज़्यादा सुंदर है और वो चुपचाप वहाँ पर चलते रहते हैं।
길 양옆은 아름답고 중대한 각종 나무와 탐스런 보석 가득
जिस तरीके से हम सोने की सड़क पर चलेंगे तो हम दूसरे गेट के पास पहुँच जाएंगे और ये गेट ये मध्य दीवार के बीच स्थित है।
나무도 이 보석 열매를 따 입안에 살짝 녹아드는 마치
ये बहुत ज़्यादा सुंदर है।
온몸이 생기로 충만하고
और जिस तरीके से हम सोने की सड़क पर चलेंगे तो हम इस दूसरे गेट पर पहुंच जाएंगे।
천사들은 정금길을 건너라면 길 좌우에 크고 탐스런 형형색색의
ये गेट ये उस दीवार के बीच में स्थित है जो अंदरूनी महल और बाहरी महल को विभाजित करती है।
방문객들을 어우러져 아름다운 조경을 이루는 정원도 볼 수가
वहाँ पर इस पृथ्वी की तरह बहुत बड़ी पार्किंग की जगह है और वहाँ पर बहुत से क्लाउड ऑटोमोबाइल पार्क किए जाते हैं और वहाँ पर सोने की चौपहिया गाड़ी की तरह भी है और ये बहुत ज़्यादा सुंदर मणि रत्नों के साथ सजी हुई है जो कि हम इस पृथ्वी पर नहीं देख सकते।
나무들 위에는 환영하는 여러분들이 가까이 다가오면 아무렇지 않은
और जब ये आसमान में उड़ेगी तो इसमें से बहुत ज़्यादा सुंदर ज्योतियाँ निकलेंगी।
들을 우람하거나 사랑스럽게 생긴 여러 동물들이 한가로이 노니는
और इसकी गति भी क्लाउड ऑटोमोबाइल की तुलना में बहुत ज़्यादा तेज़ है और इस महल के मालिक के लिए इसमें केवल एक ही सीट है।
그렇게 정금 길을 따라 걷다 보면 두 번째 바로 내성과 외성을 가르는
जो लोग इस महल में आएंगे वो उस क्लाउड ऑटोमोबाइल में सवारी कर सकते हैं।
이 두 번째 대문을 지나면 마치 이 땅의 초대형 주차장과 같은 곳이 있습니다. 바로 수많은 구름 자가용이 주차되어
और इस चौपहिया गाड़ी में चार पहिए हैं और दो पंख हैं
찔리는 구름 자가용들 사이로 찰랑이
और वो ज़मीन पर इन पहियों के साथ दौड़ सकते हैं और जब वो उड़ना चाहेंगे तो फिर वो इन पंखों के सहारे उड़ भी सकते हैं।
이 구름 수레에는 이 땅에서 커다란 다이아몬드들이 달려 있습니다.
क्लाउड ऑटोमोबाइल के साथ जो वहाँ पर सवारी करेंगे तो फिर वो उस मुख्य घर में तेज़ी से पहुँच जाएंगे।
황금수레가 하늘을 날면 인해 마치 유성과 같은 빛을 하늘에 수놓게 됩니다. 속도도 구름 자가용보다 월등히 빠르지요. 그런데 이 황금수레는
और इस महल का मुख्य घर इतना बड़ा है कि इस पृथ्वी के घरों से भी बढ़कर और जिस तरीके से तीन मंजिला इमारत होती है
준비된 이 성을 자가용을 탈 수가 있습니다. 구름 자가용에는 네 개의 바퀴와 두 개의 날개가 달려 있지요. 길에서는 바퀴로 달려 하늘을 날기 원합니다.
उसकी छत एक प्याज के आकार के गुंबद की तरह है। आप उलझन में ना पड़े, जो इसका वास्तविक आकार होगा वो बहुत ज़्यादा बड़ा होगा।
구름 자가용을 타고 중앙의
जो कुछ आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो उससे भी बढ़कर होगा। और मुख्य घर की दीवारें शुद्ध सोने और यशब से बनाई गई है।
있습니다. 이 성의 중앙에 있는 이 땅의 어떤 건물보다 규모가 클 만큼 거대하고 3층으로 되어 있습니다.
उसमें से नीले और सुनहरे रंग की ज्योतियाँ निकलेंगी और वो ज्योतियाँ वो बहुत ज़्यादा सुंदर होगी।
건물 각 층이 원 기둥형이며 2층, 3층으로 갈수록 좁아지다가
और वो ज्योति इतनी ज़्यादा तेज होगी कि आप ऐसा महसूस करेंगे कि आप स्वयं में ही आगे बढ़ रहे हैं और आप ऐसा महसूस करेंगे कि इस पूरी इमारत में से बहुत सुंदर ज्योतियाँ निकल रही हैं और ये धीरे धीरे करके ही महल घूम रहा है और इसमें बहुत से अलग अलग प्रकार के डिज़ाइन बने हुए हैं।
양파 모양의 여러분 화면을 정확한 크기라고 생각해서는 전혀 안 됩니다. 그 크기는 정도 것입니다. 본체 외벽은 정금과 벽옥으로 이루어졌습니다.
दीवारों पर पिता परमेश्वर ने स्वयं कुछ लेखांकित किया है
그래서 맑고 투명한 황금빛이 함께 어우러져 아름답고 찬란한 빛을 그 빛이 얼마나 강렬한지 마치 집이 살아 느낌이 들 정도입니다.
और वो लेखन वो बहुत ज़्यादा सुंदर है और वो यशब और सोने से बनी हुई दीवार पर दिखाई देते हैं। पिता परमेश्वर ने वहाँ पर सब कुछ लिखा है।
건물 전체가 찬란한 빛을 따라서 서서히 회전하는
इस घर का मालिक इस धरती पर उसने पिता परमेश्वर के लिए जो कुछ भी किया, पिता परमेश्वर के लिए उसने सब कुछ किया।
이 벽면에는 여러 문양이 건물 전체가 하나의
पिता परमेश्वर ने हर एक समय के लिए लिखा है कि किस क्षण में उसने अपना पसीना बहाया, कब उसने प्रभु के लिए आँसू बहाए।
하나의 무게와 조각 같습니다. 이 벽면에는 아버지 하나님께서
और इस मुख्य घर में प्रवेश करने के लिए बारह गेट हैं,
벽옥과 황금으로 된 벽면에 글귀를 말듯 은은하고
क्योंकि मुख्य घर का गेट इतना ज़्यादा बड़ा है कि एक गेट से दूसरे गेट की दूरी बहुत ज़्यादा दूर है और उन गेटों का आकार वो अर्धवृत्त खंड के आकार के हैं और प्रत्येक चाबी के नीचे स्वर्गीय अक्षरों में उस गेट का नाम लिखा हुआ है और उसको गहनों के साथ सजाया गया है।
하지요. 아버지 하나님께서는 이 성의 주인이 아버지를 사랑해서 행했던 모든 하나도 빠짐없이 주의 주를 위해 순간 하나까지도 구구절절이 다 기록해 놓으셨지요. 이 본체는 내부로 들어가는 두 개의
और उसके नीचे ये भी लिखा हुआ है कि हर एक गेट का नाम ऐसा क्यों है।
본체의 크기가 워낙 크기 때문에 문이 열두 개라 해도 문과 간격은
पिता परमेश्वर ने वहाँ पर सब कुछ बताया है कि इस घर के मालिक ने इस पृथ्वी पर क्या-क्या कार्य किए हैं और उन सभी कार्यों के बारे में वहाँ पर लिखा है।
문은 모두 아치형이며 열쇠 그림이 새겨져 있습니다.
जो पहला गेट है वो उद्धार का गेट है और इसके बारे में बताया है कि इस घर के मालिक ने किस तरीके से बहुत सी अनगिनत आत्माओं की अगुवाई उद्धार की और की और वो बहुत से लोगों का चरवाहा बना।
열쇠 그림 아래쪽으로는 문의 천국 글자로 물론 이 글자는 보석으로 각각의 문마다 서로 다른
और अगला गेट वो नई यरूशलेम का गेट है
보석으로 꾸며져 있습니다.
और उसके नीचे लिखा हुआ है कि किस तरीके से इस घर के मालिक ने बहुत सी आत्माओं की अगुवाई नए यरूशलेम में की।
그리고 그 아래쪽으로는 이름이 왜 그렇게 지어졌는지를 지어졌는지에 대한 설명이 아버지 하나님께서는 이 집의 주인이 이 땅에서 행한 모든 열두
और अगला गेट वो सामर्थ्य का गेट है। सबसे पहले वहाँ पर चार गेट हैं जिस पर लिखा गया है कि पुनर्सृष्टि के सामर्थ्य का गेट।
표현해 주셨습니다. 첫 번째 문은 구원의 문입니다.
इन गेटों पर इस बारे में लिखा हुआ है कि हर एक प्रकार के सामर्थ्य के द्वारा कितने लोग चंगे हुए और किस तरीके से उन्होंने पिता परमेश्वर को महिमा दी।
이 집 주인이 얼마나 많은 더 구원의 문
और इसके बाद प्रकाशन का गेट है, जिसके बारे में बताया गया है कि इस घर के मालिक ने किस प्रकार इस पृथ्वी पर बहुत से प्रकाशनों को प्राप्त किया और किस तरीके से बाइबल के उन पदों की व्याख्या की।
있습니다. 문 아래 아래쪽에는 성들 세상에 그 다음으로는
और इसके बाद उपलब्धियों का गेट है कि उन उपलब्धियों को याद करें कि किस तरीके से इस पृथ्वी पर ग्रैंड सेंचुरी को बनाया।
권능의 그 다음 단락은 창조의
और उसके बाद प्रार्थनाओं का गेट है जो हमें बताता है कि किस तरीके से इस घर के मालिक ने अपने पूरे जीवन भर पिता परमेश्वर की इच्छा को पूरा करने के लिए प्रार्थनाएं की।
창조의 표문이 각각의 얼마나 많은 아버지 하나님의 영광
पिता परमेश्वर के प्रेम के लिए इस घर के मालिक ने किस तरीके से आत्माओं के लिए शोक किया और उनके लिए प्रार्थनाएं की और अंत में किस तरीके से उसने दुष्शत्रु शैतान पर विजय को प्राप्त किया, जिसमें बताया गया है कि इस घर के मालिक ने दुष्शत्रु शैतान के विरोध में जीत को प्राप्त किया।
이 밖에 문이 있는데 이 문에는 예수와 계시를 받아서 설명이 또 있고 또한 업적의 문이 있는데 이는 대성전 건축과 같은 역사적인 큰 업적을
आइए अब हम इन सभी गेटों में से होते हुए मुख्य भवन में जाएंगे।
치유의 문도 있습니다.
जब तक आप उस महल के मुख्य दरवाजे पर नहीं आते, ये बहुत ज़्यादा दूर है और बहुत से स्वर्गदूत वो आपकी अगुवाई करेंगे।
아버지 하나님 위해 피가 영혼들을 기도했던 일을 나타내는 문입니다.
आइए अब हम एक दरवाजे के माध्यम से मुख्य महल के अंदर जाएंगे।
마지막으로 원수마귀 사단을 능히 이겼다는 의미의 문도 있습니다. 원수마귀 사단이
मुख्य महल के आंतरिक दीवारों में बहुत सी अलग-अलग पेंटिंग्स हैं और वहाँ पर बहुत से लेखन हैं और उनमें से मैं केवल आपको एक के बारे में बताऊंगा।
고자 해서 믿음과 이제 이 문을 통해
यहाँ तक कि इस संसार में भी जब हम किसी से प्रेम करते हैं तो कुछ लोग वो बार-बार उस व्यक्ति का नाम लिखते रहते हैं, कभी डायरी में, कभी नोट पर, वो बार-बार उस व्यक्ति का नाम लिखते हैं जिससे वो प्रेम करते हैं।
본체 내부로 굉장히 말로
और यहाँ तक कि कुछ लोग पेड़ों पर, पहाड़ों पर नक्काशी बनाकर उनका नाम लिखते हैं, क्योंकि वो इस बात को जानते हैं कि किस तरीके से उन्हें अपने प्रेम का इजहार करना है, इसीलिए वो बार-बार उस व्यक्ति का नाम लिखते रहते हैं।
굉장히 예, 본체 내부 들어가 보시면 본체 내부의 그림과 그림 장식들이
और इसी तरीके से चौकोर आकार की एक सोने की प्लेट है जिसपे केवल तीन शब्द लिखे हैं, पिता, प्रभु और पवित्र आत्मा।
그 중에서 하나만 소개하면 이 세상에서도 누군가를 사랑
पिता, प्रभु और पवित्र आत्मा। और ये हमें बताता है कि इस घर का मालिक वो केवल शब्दों के साथ पिता परमेश्वर के प्रेम को बयां नहीं कर सकता।
써보는 수첩이나 바닥과 모래밭에도 써보며 심지어는 나무나 돌에 새기는 사람도 있지요.
और जैसे ही हम बारह गेटों में से किसी के माध्यम से इस महल के अंदर प्रवेश करेंगे तो फिर इस महल पर वहाँ पर एक हॉल है और वो हॉल बहुत ज़्यादा चौड़ा है
그렇게 이런 것처럼 딱 세 단어만 새겨진 것이 있습니다.
और वो फर्श वो बहुत ज़्यादा सुंदर है और उसमें बहुत सी विभिन्न प्रकार की ज्योतियाँ हैं
바로 아버지라는 와 주라는 아버지, 주, 나. 아버지와
और उस फर्श में बहुत ज़्यादा सुंदर पैटर्न बने हुए हैं ताकि वो और ज़्यादा सुंदर रोशनी दे।
없는 나타
और छत में भी बहुत सुंदर बहुमूल्य कीमती पत्थर लगे हैं और बहुत से पैटर्न भी वो छत पर बनाए गए हैं।
열두 문 중 수가 있습니다. 홀에 이르게 됩니다. 이곳은
और उसमें बहुत से डिज़ाइन बनाए गए हैं जो कि बीच में है और उस छत के बीच में एक बड़ा और शानदार दिखने वाला तीन स्तरीय झूमर है
잔치를 할 수 있는 바닥에는 백만 보석, 온갖 보석들로 각종 무늬가
और वो सुनहरे रंग के झूमर है जो कि उस भोज की सुंदरता को बढ़ा देते हैं।
현란한 빛을 냅니다. 천정에는 만든 상들리에가 조화롭게
और वहाँ पर एक सुंदर मेज भी होगा और जिन लोगों को उस भोज के लिए आमंत्रित किया जाएगा वो वहाँ पर बैठ सकते हैं और वो वहाँ पर बैठकर बातचीत भी कर सकते हैं और घर के अंदर की सजावट वो पिता परमेश्वर के द्वारा की जाएगी
중앙에는 매우 크고 짜리 상들 가장 크고 방은 연회장의 아름다움을 더해 줍니다. 연회장 중앙에는 원형 무대가 그곳을 중심으로 테이블이 둘러
ताकि वो मालिक की इच्छा के अनुसार सब कुछ कर सके। हम हर एक मणि रतन के अंदर पिता परमेश्वर के प्रेम को महसूस कर सकते हैं।
사람들이
इसीलिए इस घर के मालिक के द्वारा आमंत्रित किया जाना और उस भोज में हिस्सा लेना ये स्वर्ग के राज्य में बहुत बड़े सम्मान की बात होगी।
사람들 건물 내부에 아버지 하나님께서 주인의
अब हम दूसरी मंजिल पर आते हैं और दूसरी मंजिल पर भी बहुत से कमरे हैं।
하나에도 아버지 하나님의 섬세한 손길이 다 있지요. 따라서 이 집 주인은
वहाँ पर एक कमरा है और जिसमें बहुत से अलग-अलग प्रकार के मुकुट रखे हुए हैं।
대단한 영광이 됩니다. 이제 2층으로 올라가 보겠습니다.
वहाँ पर सोने के मुकुट हैं, क्रिस्टल के बने हुए मुकुट हैं, फूलों के मुकुट हैं और बहुत से अन्य मुकुट हैं।
각 방마다 행한 대로
और इस घर के मालिक को बहुत से मुकुट प्राप्त होते हैं क्योंकि उसने इस पृथ्वी पर इतनी सारी चीज़ों को पूरा किया और उसने महानता से पिता परमेश्वर को महिमा दी।
어떤 방은 각양각색의 면류관, 면류관을 금 장식, 면류관,
जब आप पिता परमेश्वर को महानता से महिमा देते हैं तो फिर आपको एक मुकुट दिया जाता है।
의의 화관과 주는 각종 보석과 다양한 모양이
इसीलिए मैं आशा करता हूँ कि आप पिता परमेश्वर को महान महिमा देंगे और आप पिता परमेश्वर से महान प्रतिफलों को प्राप्त करने पाएंगे।
이렇게 많은 면류관이 상으로 주어진 것은 이 집의 주인이 그만큼 이 땅에서 아버지 하나님께 크게
और इस कमरे के अलावा वहाँ पर उसकी पोशाकों के लिए भी कमरा है जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर मणि रत्नों के साथ सजाया हुआ है और वहाँ पर उसकी बहुत सी पोशाकें रखी होंगी और स्वर्गदूत वो उन सभी पोशाकों की देखरेख करेंगे।
영광 이러한 면류관 의상과 보석 장식들이 있는
वहाँ पर एक और विशेष कमरा है जिसे प्रार्थना कक्ष कहते हैं।
가지런히 홀들이 잘 정돈되어 있는데 천사들이
इस घर के मालिक ने इस पृथ्वी पर बहुत से पिता परमेश्वर के लिए प्रार्थना की।
또 어떤 방은 네모 반듯한 공간 별다른 깨끗
उसने बहुत से इस पृथ्वी पर प्रार्थनाएं की पिता परमेश्वर के धर्म और राज्य को पूरा करने के लिए। इसलिए ये कमरा ये उन चीज़ों को याद दिलाने के लिए बनाया गया है कि किस तरीके से इस घर के मालिक ने इस पृथ्वी पर प्रार्थनाएं की।
이 방은 기도의 방입니다. 즐겼죠. 바로
और वहाँ पर एक और बड़ा कमरा है जिसमें बहुत से वीडियो मॉनिटर्स हैं।
주신 방입니다. 어떤 방에는
इस घर का मालिक जब चाहे वो उन सभी घटनाओं को याद कर सकता है जो कुछ भी उसने इस पृथ्वी पर सहा है।
무대와 이곳에서는 주인이 원하면 어느 때든지 이 땅에서 있었던 일들을 볼 수가 있었습니다.
और इस कमरे में वो समर रिट्रीट को और बहुत सी अलग अलग सभाओं को और उन कठिनाइयों को और सभाओं को देख सकता है जिनसे भी होकर वो गुजरा।
훈련 어떤 이제
और वो उस समय को देख सकता है कि जब वो पिता परमेश्वर के लिए इस पृथ्वी पर कार्य कर रहा था, उसने बहुत सी कठिनाइयों और मुश्किलों का सामना किया।
고난을 받았던 일들과
पिता परमेश्वर ने प्रेम के द्वारा इन सभी चीज़ों को इस घर के मालिक के लिए तैयार किया है।
아버지 하나님께서
दूसरी मंजिल पर इन कमरों के अलावा वहाँ पर एक और विशेष स्थान है, जहाँ पर एक मीटिंग रूम है, जहाँ पर इस घर का मालिक भविष्यद्वक्ताओं से मिल सकता है।
소수의 다는 사실입니다. 외에 또 다른
पहली मंजिल पर बैंकेट हॉल है, वो वहाँ पर उन साधारण विश्वासियों से मिल सकता है और दूसरी मंजिल पर जो ये कमरा है, ये एक वीआईपी रूम की तरह है।
있습니다. 7도 되어 있죠. 성도
इसलिए पहली मंजिल के बैंकेट हॉल के तुलना में ये बहुत ज़्यादा सुंदर है।
VI
उदाहरण के लिए जब एलिया, हनोक, अब्राहम, मूसा या फिर प्रेरित पौलुस जब वो इस महल में आएंगे तो फिर उन्हें दूसरी मंजिल पर इस कमरे के अंदर लाया जाएगा और वो अपनी गवाहियों को बताएंगे कि किस तरीके से उन्होंने पिता परमेश्वर के धर्म और राज्य को इस पृथ्वी पर पूरा किया।
1층의 연회장보다 높게 아브라함, 모세 어떻게 이뤘는지
और फिर वो पिता परमेश्वर को धन्यवाद और महिमा देंगे।
함께 영광 돌리는 것입니다. 이제 3층으로 올라가 보겠습니다. 이 집의 3층은 매우
इस महल की तीसरी मंजिल पर अब हम जाते हैं और ये तीसरी मंजिल ये बहुत ज़्यादा विशेष स्थान है।
주인이 이루기 위해 마련된 곳이죠.
इस घर के मालिक के लिए पिता परमेश्वर और प्रभु से मिलने के लिए ये एक विशेष स्थान है और ये वो स्थान है जहाँ पर पिता परमेश्वर के साथ बातचीत कर सकते हैं और प्रभु के साथ इस घर का मालिक बातचीत कर सकता है।
주님과 하나님께서 왜 하셨을까?
पिता परमेश्वर ने इस विशेष जगह को क्यों तैयार किया है?
너무도 아버지 하나님과 주님을 사랑했고 늘 그리워했기
ये इसीलिए है क्योंकि इस घर का मालिक पिता परमेश्वर और प्रभु से बहुत ज़्यादा प्रेम करता था और उन्हें बहुत ज़्यादा याद करता था।
읽으며 그 행적을 온전히 닮아
उसने अपना पूरा जीवन प्रभु के लिए दे दिया, केवल और केवल प्रभु के बारे में सोचते हुए।
제자들을 며
और इसके साथ ही जिस तरीके से प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों की सेवा की, उसने भी बहुत सी आत्माओं की सेवा की और बहुत सी आत्माओं से प्रेम किया और उसने जीवित पिता परमेश्वर की महान सामर्थ्य को दिखाया, जिस तरीके से प्रभु ने भी पिता परमेश्वर की सामर्थ्य को दिखाया था।
살아계신 나타 그러면서도 늘 주님을 눈물을 절제
फिर भी वो हमेशा पिता परमेश्वर और प्रभु से मिलने की लालसा करता था और वो प्रभु को याद करके बहुत से आंसुओं को बहाता था।
눈물이
अगर उसके अंदर संयम का फल नहीं होता तो फिर उसके आंसू उसकी प्रेम और लालसा के कारण कभी भी नहीं रुकते।
하셨습니다. 그처럼 사랑이 승하였으니 직접 아버지와 주님의 얼마나 기쁘고
इसीलिए पिता परमेश्वर ने इस घर के मालिक के लिए इन सभी चीज़ों को बनाया। जब उसका प्रेम इतना ज़्यादा गहरा था पिता परमेश्वर और प्रभु के लिए, तो फिर जब वो वहाँ पर पिता परमेश्वर प्रभु से मिलेगा तो वो कितना ज़्यादा खुश होगा।
진실로 사랑하는 사이라면 오래도록 대화할 때 지루하거나
अगर आप वास्तव में किसी से प्रेम करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा लंबी बातों को करने के बाद भी आप उस व्यक्ति के साथ बोर नहीं होते।
특별한 연결되어 사랑의 대화를 하염없이
इस घर का मालिक इस विशेष स्थान में वो पिता परमेश्वर और प्रभु के साथ बातचीत कर सकता है और जितना चाहे वो उनके साथ वहाँ पर रह सकता है,
이 3층에 공간이 내부 구조는 아름답게 꾸며져 있습니다. 정교함과 화려함을 말할 셋째 사뭇 다른
क्योंकि ये तीसरी मंजिल पर एक विशेष स्थान है, इसीलिए इसकी संरचना और सजावट वो बहुत ज़्यादा सुंदर है।
공간에
इसमें बहुत से विशेष प्रकार की ज्योतियाँ हैं।
이제 다음 시간에는 이 본체 건물
अगले संदेश में मैं आपको मुख्य भवन और बहुत से विभिन्न प्रकार की सुविधाओं के बारे में बताऊंगा जो वहाँ पर है।
시설들 결론을 사랑하는 성도 여러분, 이 시간은 성령의 영역에서 가장
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, इस संदेश में मैंने आपको पवित्र आत्मा के क्षेत्र में सबसे बड़े महल के बारे में बताया।
물론 아버지
पिता परमेश्वर के क्षेत्र में हर एक घर महल की तरह है और ये उन भविष्यद्वक्ताओं के लिए जगह है जो पुराने नियम के दिनों में पिता परमेश्वर से प्रेम करते थे और प्रभु के चेलों के महल प्रभु के क्षेत्र में है।
성으로 그 안에
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, इस संदेश में मैंने आपको बताया कि जो पवित्र आत्मा के क्षेत्र में सबसे बड़ा महल है उसकी कुछ चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया और पिता परमेश्वर किसी एक व्यक्ति को इतने सारे प्रतिफल दे सकते हैं।
되어 있고요. 일반 성도 네, 사랑하는 성도
हमें याद रखना है कि पिता परमेश्वर वो हमें सब कुछ, वो हमें न्याय के अनुसार देते हैं।
단 한 사람을 위해서도 이처럼 엄청난 상급을
यहाँ तक कि अपने पुत्र यीशु को, जिसे उसने राजाओं के राजा और प्रभु के प्रभु के रूप में ऊंचा उठाया, जिसने पिता परमेश्वर की इच्छा को पूरा करने के लिए क्रूस को उठाया था।
그런데 아버지 하나님 가운데 독생자 죽으시기까지 복종하신 결국 만왕의 왕 만유의 주님을 따라서
इसीलिए जब तक कि इस घर के मालिक को वो प्रतिफल नहीं मिलते, उसे बहुत सी आज्ञाओं को मानना है और अपना बहुत सा बलिदान करना है।
이 엄청난 상급을 얻기까지도
प्रभु के प्रेम के द्वारा उसने उन सभी चीज़ों को किया और परिणाम स्वरूप वो स्वर्ग के राज्य में इस तरीके के अद्भुत प्रेम को प्राप्त करेगा।
억지로가 아니라 사랑하고 자원하여
जिस तरीके से बाइबल में लिखा है कि जो मुझसे प्रेम करते हैं मैं भी उनसे प्रेम करता हूँ और जो मुझे खोजते हैं वो मुझे पाते हैं।
결과 나를 나의 성경에서 이처럼
इसीलिए मैं आशा करता हूँ कि आप पिता परमेश्वर और प्रभु से अपने कार्यों और सत्य के द्वारा प्रेम करने पाए।
그러므로 우리 모든 이제 더욱 아버지 하나님을
आप क्यों पिता परमेश्वर और प्रभु से इस संसार से बढ़कर प्रेम नहीं करते? अगर आप पिता परमेश्वर और प्रभु से प्रेम करेंगे तो फिर आप स्वर्ग के राज्य में पिता परमेश्वर के उस महान प्रेम को पाएंगे।
반드시
इस पृथ्वी के अलावा आप स्वर्ग के राज्य में भी पिता परमेश्वर के उस महान को प्राप्त करने पाए, होने पाए।
아버지 하나님의 사랑
आप पिता परमेश्वर के प्रेम को बहुतायत से प्राप्त करने पाए। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ।
됩니다.